तो आज की इस वीडियो में हम देखने जा रहे हैं इसमिच ब्रैंड के इस स्मार्ट बल्प को जो कि 10 वार्ट का है और जैसा कि आप दे सकते हैं ये कुछ इस तरह के बॉक्स में पैक होके आता है बॉक्स पे दिया गया है इसका प्रोड़क्ट नेम जो की वाई-फाई-अर्जेवी स्मार्ट बल्ट 10 वार्ट है बॉक्स के राइट सैट में हमें दी गया है इसके कुछ फीचर्स जिसके बारे में हम आपको आगे डिटेल में बताएंगे और right side में दिया गया है इसका MRP जो की 1199 रुपीज है पर flip card पर ये आपको 300 से 600 के बीच में मिल जाएगा इसका price हमेशा change ही होते रहता है जब सस्ता मिले ले लीजिए हमें तो ये sale में 300 का मिला है अब हम इसे box से बाहर निकालते हैं और आपको इसे दिखाते हैं box के अंदर सबसे पहले हमें मिलता है ये छोटा सा information booklet और ये है हमारा bulb ये ordinary bulb से थोड़ा सा अलग है आप देख सकते हैं इसका diffuser थोड़ा सा round type का है और weight में भी ये बाकी 9W के bulb से थोड़ा सा हलका है इसके technical specs की बात करें तो इसमें हमें B22 style का cap मिलता है ये 2.4 GHz Wi-Fi को support करता है ये 10 Watt का है और ये 1000 Lumen का output भी देता है जो कि perfect है ये 100 V से 265 V के बीच में काम कर सकता है तो इसे low voltage में भी कोई दिकत नहीं होगी ये 16 million color produce कर सकता है और 2800 Kelvin से 6500 Kelvin तक के color temperature को produce कर सकता है आपको इसे इसके app से control करना होगा और इसे app के साथ connect करना होगा तो आब हम इसका setup process देख लेते हैं सबसे पहले हमें Google Play Store से MySmith app install करना होगा Apple App Store पे भी ये app present है अब हम app को open करते हैं app open होने के बाद आपको कुछ इस तरह का UI मिलेगा हम इसे swipe करके get started पे क्लिक करते हैं get started पे क्लिक करते ही आपको कुछ ऐसा login screen दिखेगा पर आप यहाँ login तभी कर पाएंगे जब आपके पास पहले ही से ही smich account हो हमारे पास account नहीं है तो हम नीचे sign up पे क्लिक करेंगे अब यहाँ नीचे हमें अपना नाम डालना होगा कोही भी email ID डालना होगा और smich account के लिए नया password डालना होगा और अब हम continue पे क्लिक कर देंगे हमारा नया account create हो गया है तो अब हमें दोबाड़ा से login करना होगा हम यहाँ email ID और password डालके continue पे क्लिक कर देंगे login करने के बाद हमें यहाँ add a smart device पे क्लिक करना होगा और location access को allow करना होगा अब हमें इस smich के सारे smart device की list मिलीगी इस time हम bulb को इस text lamp में लगा लेते हैं और इसे on कर देते हैं पहली बार bulb को on करने पर यह कुछ इस तरह से अलग-अलग colors में glow करेगा अब हम app में light को select करेंगे आप देख सकते हैं app ने bulb को search कर लिया है अब start setup पे क्लिक करेंगे अब यहाँ दो option आता है आप इसे wifi router से connect कर सकते हैं या फिर directly अपने smartphone के wifi से भी connect कर सकते हैं हम पहले इसे directly phone से connect करेंगे इस आल राट पे क्लिक करते हैं अब हमारा bulb setup हो चुका है हम अब continue पे क्लिक करते हैं आपके सामने कुछ इस तरह का interface आएगा यह है इसका color wheel जिससे आप कोई भी color को choose कर सकते हैं और bulb भी उसी color में glow करेगा सेंटर में हमें white color मिलता है और यह बाकी color से काफी ज़्यादा bright है उपर की तरफ हमें on off toggle switch मिलता है जिससे आप bulb को on off कर पाएंगे यहाँ नीचे है इसका brightness control slider और इससे आप brightness को अपने अनुसार control कर पाएंगे यह है इसका effect tab जिसमें हमें random, strobe और candle effect मिलता है यह है random effect जिसमें इसका color automatically random तरीके से change होते रहता है यह effect बहुत ही अच्छा है और बहुत अच्छा look प्रवाइट करता है यह है strobe effect जिसमें bulb rapidly on off होता है पर यह कुछ खास काम का नहीं है पर है और candle effect में यह कुछ इस तरह से candle की light के तरह flicker करता है अब हम effect को burn करते हैं इस bulb में हमें music sync का भी feature मिलता है पर उसके लिए आपको इस bulb को किसी wifi router से connect करना होगा और तब ही यह feature so करेगा music sync में यह bulb music के bits के हिसाब से color को change करता है और यह है temperature tap इस tap के help से आप इस bulb के color temperature को इस temperature will के help से change कर सकते हैं उपर के तरफ है warm yellow is white color और नीचे के तरफ है blue is white color इस bulb में बस इतनी features हैं इस bulb को wifi router से directly connect करने के बाद आप इसे google assistant के साथ भी use कर सकते हैं पर router से connect करने के बाद यह bulb smoothly work नहीं करता है और बहुत ही slow काम करता है Google assistant के साथ integrate होने के बाद कभी कभी इसका अपना my switch app भी काम करना बन कर देता है और सारा control Google assistant के हाथ में हो जाता है जो की बहुत ही frustrating है पर future में सही update भेज कर और bugs fix कर के company इसे fix कर सकती है और Amazon Alexa के साथ यह connect हो जाता है पर यह Alexa के किसी भी command को follow नहीं करता in short आप इसे Alexa के साथ यूज़ नहीं कर सकते है हो सकता है future में Alexa का भी support इसमें मिल जाए इसी वज़ा से हम इसे directly phone से ही connect कर गए यूज़ करते है हाँ पर smich का customer support service काफी अच्छा है और वो लोग बार बार call करके आपके problem को fix करना चाते हैं और काफी helpful भी हैं बस अगर smich अपने app को improve कर ले और Amazon Alexa के साथ सही से integration कर ले तो यह bulb अपने competition से काफी आगे निकल जाएगा और company update भेचके ऐसा कर भी सकती है तो final conclusion यह है कि यह bulb अपने pricing के हिसाब से काफी अच्छा है और इस price range में अभी तक इस bulb को को ही भी टकर नहीं दे सकता है और आप इसे ले सकते हैं और अगर आपके इस bulb से related को ही भी सवाल है तो आप उसे नीचे comment section में पूछ सकते हैं हम जरूर reply करेंगे तो आज की इस वीडियो में बसेत नहीं और अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक कीजे और चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजे तो आप मिलते हैं अगले वीडियो में बाई